नमस्कार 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 दोस्तों, मैं niklesh Jain Hindi ChessBase India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, भारत के डी गुकेश ने टाटा स्टील मास्टर्स के दसवें राउंड में एक और जीत दर्ज की है और इस टूर्नामेंट में अब तक गुकेश के सात मैचों के परिणाम जो है वो जीत और हार के तौर पर आए हैं। आपको याद होगा गुकेश लगातार दो मुकाबला हारे थे राउंड थ्री और राउंड फोर में, बट उसके बाद गुकेश ने जो वापसी की है वो कमाल की है। उसके बाद जितने भी राउंड खेले गए हैं गुकेश उसमें कोई भी मैच हारे नहीं है। उन्होंने दो मैच ड्रॉ खेले हैं और बाकी के चार मैच जो है वो उन्होंने जीते हैं। तो आ, कुल मिला के ये गुकेश की जो है पांचवी जीत रही इस टूर्नामेंट में। ये जीत आई अलेक्ज़ेंडर डोनचेंको के खिलाफ, जिन्होंने एक दिन पहले ही अलीरेजा फिरोजा को पराजित किया था। तो निश्चित तौर पर ऐसा खिलाड़ी जो कि एक बड़े खिलाड़ी को पराजित करके आ रहा है उसको हराना आसान नहीं होता है। लेकिन गुकेश ने एक बार फिर दिखाया कि कैलकुलेशन के मामले में राजा तो वो ही है भाई इस समय, और कमाल की शतरंज है। तो आइए देखते हैं इस मुकाबले को समझने की कोशिश करते हैं क्या हुआ। लेकिन वैसे बता आपको तुम कल कल हुआ क्या, अलीरेजा का ड्रॉ हुआ अनीश गिरी के साथ, नेपो ने डिंग लीरेन को हराया वर्ल्ड चैंपियनशिप के बाद पहली बार, वॉन फॉरेस्ट का वे ई से ड्रॉ हुआ, मैक्स वॉर्मेरदम जो कि प्लेयर हैं नीदरलैंड के ही, कल वो बिल्कुल जीत रहे थे, लेकिन नोदिरबेक अब्दुसत्तारोव उज्बेकिस्तान के, उनको कला आती है हारे हुए मैच को जीतने की, उन्होंने फिर से हारा हुआ मैच जीत लिया और वो गुकेश के साथ अब ज्वाइंट लीड पर हैं। जू वेंजुन ने ड्रॉ खेला परहम मकसूदलू के साथ, जू का ये टूर्नामेंट वाकई बहुत शानदार जा रहा है। विदित ने ड्रॉ खेला Praggnanandhaa के साथ और, और गुकेश ने अलेक्जेंडर डोनचेंको को हराया। तो जो अभी ओवरऑल स्टैंडिंग चल रही है उसके हिसाब से नोदिरबेक और गुकेश साढ़े छह अंकों के साथ सबसे आगे चल रहे हैं। अनीश Praggnanandhaa छह पॉइंट पर हैं, विदित नेपो साढ़े पांच, वे ई भी साढ़े पांच, अलीरेजा भी साढ़े पांच, डिंग जू वेंजुन परहम और मैक्स चार, अलेक्जेंडर डोनचेंको साढ़े तीन और जॉर्डन यॉर्डन वॉन फॉरेस्ट साढ़े तीन पर जो है वो खेल रहे हैं। तो आइए सब समझते हैं इस मैच में क्या हुआ। गुकेश काले मोहरों से खेल रहे थे, शुरुआत हुई यहां पर डी फोर खेल के शुरुआत करी यहां पर Donchenko ने। गुकेश खेलते हैं knight F six, next move आता है यहां पर सी फोर ई सिक्स, तो knight C three, bishop B four, Nimzo Indian opening यहां पे खेली गई। यहां तक दोनों खिलाड़ी जो मेन लाइन फॉलो कर रहे हैं, व्हाइट भी खेलता है ई थ्री और गुकेश यहां पर कैसलिंग कर लेते हैं जो कि मेन लाइन है। कंटिन्यू बिशप डी थ्री और गुकेश यहां पर डी फाइव खेलते हैं, जो कि गुकेश इससे पहले भी जो है वो कई बार खेलते आए हैं। डी फाइव सेंटर लेना ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है उनके साथ। अब ये वो पोजीशन है जहां पर जो मेन लाइंस हैं वो कुछ ऐसी हैं जैसे कि नाइट एफ थ्री यहां पे खेला जाता है, ए थ्री खेल के आप बिशप को चैलेंज करते हो और पूछते हो कि भाई कहां जाने वाले हो, नाइट जी टू खेला जाता है, ये मेन लाइन है। बट एक्सचेंज वेरिएशन यहाँ पे चुना Donchenko ने खेलने के लिए, और उसका रीजन ये था कि वो डेफिनेटली गुकेश के पिछले कुछ गेम है उसको स्टडी करके आए थे। बेसिकली जो अली रजा फिरोजा और गुकेश का इस मैच में, इस लाइन पे मैच हुआ था उसको। Okay, so C into D five, E into D five Gukesh ने मारा। अब ए थ्री करके बिशप को चैलेंज करते हैं, बिशप जाता है डी सिक्स पर, क्वीन सी टू यहां पर खेलते हैं। और जो अली रेजा फिरोजा और गुकेश का मैच हुआ था इस साल जुलाई में रैपिड टूर्नामेंट में, उसमें गुकेश ने नाइट ए सिक्स करके खेला था वो मैच, और वो मैच कुछ इस तरीके से आगे बढ़ा था जिसपे बिशप पॉन स्ट्रक्चर को डैमेज किया गया था, एक आइसोलेटेड क्वीन पॉन था गुकेश के पास। और मोस्ट प्रॉब्ली हो सकता है कि बहुत संभावना है कि यहां पर अलेक्जेंडर Donchenko इसको स्टडी करके आए थे। तो खिलाड़ी भी समझते हैं कि भाई सामने वाला मेरे किसी पुराने गेम को फॉलो कर रहा है, और वो कई बार फिर अपनी दूसरी लाइन का इस्तेमाल करते हैं। और जो यहां पर गुकेश ने किया after queen C two, Gukesh ने चुपचाप यहां पे सी सिक्स कर दिया और उन्होंने नाइट ए सिक्स वगैरह जो है वो नहीं निकाला। Okay, still knight G two यहां पर कंटिन्यू, रुक ई एट गुकेश ने खेला जो मेन लाइन है, नाउ बिशप डी टू और नाइट बी डी सेवन यहां पर uh, खेला गुकेश ने। और अब यहां पर एफ थ्री खेलते हैं Donchenko अलेक्जेंडर, और यहां पर दरअसल वो एक मैच फॉलो कर रहे हैं जो कि अगर आप देखो लिस्ट में तो वेस्ली सो का नाम आपको दिखेगा बार बार। वेस्ली सो ने व्हाइट पीसेस से इसको काफी यूज किया है, एक दो मैच हारे भी हैं, एक जीते भी हैं, लेकिन उन्होंने साबित किया है कि ये लाइन काम किया। और खुद Donchenko अगर आप देखो यहाँ पे अलेक्जेंडर प्रिडके से एक मैच हारे हुए हैं इस लाइन पे। ओके, तो कभी-कभी क्या होता है कि आप जिस लाइन में हारे होते हो आपको लगता है कि भाई यही लाइन सामने वाले को परेशान करो, क्योंकि मैं बहुत परेशान हुआ था इसमें, क्योंकि उन्होंने, उनकी डीलिंग इतनी अच्छी नहीं थी। यहां पर सी फाइव किया गुकेश ने, सेंटर को चैलेंज किया जो कि उस मैच में भी हुआ था। एंड नाउ यहां पर, यहां पर मेरे ख्याल से प्रिपरेशन है जहां पर एच फोर खेला गया है। अब एक्चुअली यहां पे बात यह है कि वेस्ली सो और सेमियल सेवियन का गेम भी है देखने के लिए रेफरेंस में, बट खुद Donchenko का एक मैच खेला गया है इस पोजीशन पे, और जिस पे Donchenko ने इस पोजीशन पे सी फोर करके कंटिन्यू किया था। यहां पर उन्होंने सी फोर किया था, C four, bishop F five, knight F eight, G four, इस तरीके से वो मैच हुआ था जो बाद में Donchenko ब्लैक पीसेस से हार गए थे। लेकिन Donchenko और गुकेश में एक डिफरेंस है, और वो डिफरेंस ये है कि इस पोजीशन पे गुकेश ने बहुत सोचा और गुकेश ने डिसाइड किया, उन्होंने अपने इंटरव्यू में बताया अभी कि वो यहां पे पोजीशन को एक डुबियस मूव भले खेलें लेकिन आउट ऑफ प्रिपरेशन ले जाना पसंद करेंगे। तो गुकेश ने यहां पे काफी सोचने के बाद नाइट बी सिक्स खेला जो डाटाबेस में कहीं था ही नहीं, मतलब अब सब कुछ जो है वापस जीरो पे आ गया, अब ओन प्रिपरेशन खत्म और अब आ, खुद का जो क्रिएटिविटी है वो बोर्ड पर यहां पर शुरू होती है गुकेश की, और यही वो स्थिति है जहां पे गुकेश भारी पड़ने लगते हैं अपने अपोनेंट पे। तो आगे अपन देखते हैं बाकी का एनालिसिस जिस तरीके से हम हमेशा देखते हैं।
तो गुकेश ने यहाँ पर एच फोर का जवाब दिया नाइट बी सिक्स खेल करके। दरअसल ये पोजीशन जो थी, ये पोजीशन बहुत ट्रिकी थी। फॉर एग्जांपल अगर आप सोचो कि मैं यहाँ पे सी इंटू डी फोर मार देता हूँ तो चाहे नाइट डी फोर आए चाहे पॉन इंटू डी फोर आए, आप जो है यहाँ पर बिशप जी थ्री देके इस किंग की कैसल तोड़ सकते हैं। और ये एक तरह का लालच है क्योंकि after king D one actually में वाइट का पोजीशन ज़्यादा स्टेबल है, क्योंकि यहाँ पर कोई अटैक आने नहीं वाला है। फिलहाल आपका यहाँ पर बिशप मर रहा है, आपको बिशप हटाना होगा और उसके बाद जी फोर, और ब्लैक के पास ज़्यादा कुछ करने के लिए है नहीं क्योंकि किंग सेफ हो जाता है वहाँ पे। तो गुकेश ने इसीलिए क्या किया, नाइट बी सिक्स खेला। उन्होंने बोला कि नहीं, मैं मुझे कुछ नहीं कर, चेंज करना पोजीशन में, आप डिसाइड करिए कि क्या आप करेंगे। यहाँ पर Donchenko जाते हैं जी फोर। अब कॉमन अगर आप बात करो तो बहुत सारे लोग जो है वो डर जाते हैं जब एच फोर आ जाए, जी फोर आ जाए। नॉर्मल क्लब प्लेयर के साथ तो यही होता है। अब आप देखो, देखने में ऐसा लग रहा है कि भाई ये भी आएगा, आप नाइट हटोगे तो एच सेवन पे भी आ रहा है, ये दोनों पॉन ऊपर आ रहे हैं। पर एक सिद्धांत है शतरंज का, अगर वो ध्यान रखें तो आपको एक बात जो है वो हमेशा समझ में आएगी कि सिर्फ पॉन ऊपर कर देने से कोई नहीं जीतता जब तक कि आपका पॉन स्ट्रक्चर इस तरीके का ना हो जो सडनली पोजीशन को ओपन कर दे। तो एक, एक कहावत है कि जहाँ पर भी आप कमज़ोर हों वहाँ पर अपने प्यादों को जल्दी आगे ना बढ़ें, खासतौर पे जब अपोनेंट आपके ऊपर प्यादों से अटैक कर रहा है, क्योंकि ऐसे में एक पोजीशन आ सकती है जहाँ पे आपको ब्लॉक करने का मौका मिल सकता है और अपोनेंट का अटैक जो है वो सक्सेसफुल नहीं होगा। तो जब भी आप पॉन बढ़ के खुद को रोकते हैं अपोनेंट के पॉन अटैक से, तो वहाँ पर पोजीशन के खुलने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। खैर गुकेश सावधान थे। गुकेश ने बोला नहीं, मुझे किंग साइड कुछ नहीं छूना है, तुम करके दिखाओ, आप साम, आपको जो आता है आप करके दिखाओ अगर आपको लगता है जीतना, क्योंकि मेरे पास क्लियर प्लान है, मैं क्वीन साइड अटैक करने वाला हूँ। कैसे? सबसे पहले उन्होंने नाइट सी फोर यहाँ पे जंप किया। अब ये नाइट बहुत ही डेंजर था, ई थ्री का पॉन जो है आप देखिए उसके आपके वीकनेस पर अटैक हो रहा है, तो यहाँ पर उनको मारना पड़ा bishop C four, D C four, और यही गुकेश का प्लान था D C four. And now यहाँ ये, ये वो पोजीशन था कि भाई आपका एक बिशप जा चुका है और अब जब आपका लाइट कलर बिशप जा चुका है तो आप यहाँ पे अटैक कैसे कंप्लीट करोगे, बड़ा मुश्किल है, क्योंकि उसके जाते साथ अब ये नाइट भी थोड़ा सा फ्री होने लगा है। ये पोजीशन थी जहाँ पे शायद लॉन्ग कैसल जो है वो बेस्ट मूव था वाइट की तरफ से, लेकिन यहाँ पर डेविड सॉरी दो अलेक्जेंडर Donchenko जो है वो थोड़ा सा बहकना शुरू हो गया और यहीं पे डिफरेंस आ जाता है गुकेश। अब गुकेश के पास प्लान बड़े क्लियर थे इन फ्यूचर, रुक बी एट लाओ या A six B five B four, यहाँ से पॉन स्टोम लाओ, और किंग तो अभी भी सेंटर पे ही रखा है। शॉर्ट कैसल आप कर नहीं सकते और लॉन्ग कैसल आप करोगे तो हमारी तैयारी हो आपके ऊपर अटैक करने की। तो इसके बाद कैलकुलेशन जो है वहाँ पर गुकेश जो है वो भारी पड़ने लग गए। अब गुकेश यहाँ पे खेलते हैं, इन्होंने खेला यहाँ पे डी फाइव, तो गुकेश ने बोला ठीक है पॉन आप रखे रहो, कोई दिक्कत नहीं हमें। अभी सबसे पहले गुकेश ने एक्चुअली वो डी फाइव के स्क्वायर को कंट्रोल करना चाहते थे, बट उसके शायद बिशप को भी रोकना चाहते थे।
बट उसका इतना फ़ायदा उनको मिला नहीं। अब देखिए गुकेश ने क्या किया, गुकेश ने खेला रुक बी एट, इन्होंने किया यहाँ पर एच फाइव, गुकेश जाते हैं बी फाइव, जाते हैं जी फाइव। और जैसा कि मैं बोल रहा हूँ, जब तक आप अपने पॉन को नहीं छुओगे यहाँ पे कुछ नहीं होने वाला। तो एक अच्छा आक्रामक खिलाड़ी होने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट आपका कैलकुलेशन अच्छा होना चाहिए, तभी आप अपोनेंट का जो अटैक आ रहा है उसको अच्छे से जज कर पाओगे कि उसमें कितनी ताकत है, कितनी दम है और आप कैसे उसको न्यूट्रलाइज कर सकते हो। तो ये सब कुछ कैलकुलेशन से ही डिपेंड करेगा। गुकेश ऑलरेडी कैलकुलेट कर रहे थे कि कुछ हो ही नहीं रहा है वहां पे। नाइट नाइट डी सेवन आ गए, एफ फोर। अच्छा, यहाँ पे चिंता जरूर हो सकती है कि भाई इस बिशप का क्या होगा, ये तो अभी तक नहीं खेल रहा है, लेकिन आने वाली कुछ चालें ऐसी थी कि पोजीशन अपने आप खुलने वाली थी। गुकेश यहाँ चुपचाप बिशप एफ एट चले गए अपने राजा को सुरक्षित करते हुए। बिशप को अंदर लेना कभी भी नुकसानदायक नहीं होता क्योंकि बिशप एक चाल में भी बाहर आ सकता है, तो अगर सिक्योरिटी की वजह से आपको बिशप अंदर लेना पड़े तो ज़्यादा चिंता की बात नहीं होती है। ओके, एच सिक्स। तो ये जो मैं आपको समझा रहा था कि जब अपने आप पॉन को नहीं छूते हो तो एक मौका आता है जब इस तरह की पोजीशन आती है और आप पोजीशन को आप ब्लॉक कर सकते हो। अब आप देखिए कि ये जो दो पॉन हैं ये वाइट के पॉन है, तो वाइट चाह के भी इधर से अटैक नहीं कर सकता, और ये ब्लॉक होने के बाद अब चूंकि लाइट कलर का बिशप है नहीं तो आप आ, कैसे वाइट अपने अटैक को अमली जामा पहनाएगा। ठीक है, कुछ यहाँ पे स्क्वायर ज़रूर कमज़ोर होते हैं, लेकिन यहाँ पर अगर आपके पास डिफेंस है डार्क कलर को कंट्रोल करने का तो वो उतना अफेक्टिव नहीं हो रहा है। ओके, आगे क्या हुआ, इन्होंने रुक डी वन खेला। अब Donchenko के साथ मेन प्रॉब्लम थी कि कैसल तो किया नहीं, दोनों रुक कनेक्ट हुए नहीं, तो वो अटैक तो करना चाहते हैं किंग साइड से, लेकिन जो प्रॉब्लम है वो ये कि पीसेस कोऑर्डिनेट नहीं है, मोहरे तैयार नहीं है। तो ये एक सबसे इंपॉर्टेंट बात है, जब आप अटैक करो तो आपके मोहरे तैयार जरूर होने चाहिए और वो कोऑर्डिनेट मतलब उनके बीच में तालमेल होना चाहिए, वो एक दूसरे के जो लक्ष्य हैं उसको सपोर्ट कर रहे हो। अगर वो नहीं कर रहे हैं, वो सब अपना अपना काम कर रहे हैं, तो आपका अटैक कभी भी सक्सेसफुल जो है वो नहीं होने वाला है। और वही Donchenko के साथ हुआ। ये पोजीशन आते आते गुकेश ऑलरेडी बेटर हो चुके थे। गुकेश ने यहाँ पे नाइट बी सिक्स खेला, डी फाइव के पॉइंट पे एक अटैक किया, इन्होंने खेला king F two and Gukesh यहाँ पे खेलते हैं बी फोर, जो दूसरा नाइट है उसको भी डिस्टर्ब किया। नाइट जाता है ई फोर और यहाँ पर गुकेश खेलते हैं बिशप एफ फाइव। तो आप देखिए गुकेश के सारे मोहरे धीरे धीरे अपना काम कर रहे हैं, सबको काम में लगा दिया गया है। आप देख सकते हो बिल्कुल ये बिशप डिफेंस भी कर रहा है और इस डायगोनल को भी यहाँ तक संभाले हुए है। ये नाइट सी फोर को भी डिफेंड कर रहा है, डी फाइव पे भी अटैक कर रहा है, ये रुक ई फाइव को संभाले हुए है, ये रुक बी फाइव यहाँ पे जहाँ पे ये पॉन है उसको संभाले हुए है। क्वीन अभी फिलहाल ज़्यादा कुछ नहीं कर रहा है, लेकिन वो बहुत जल्दी जो है वो एक्टिवेट हो सकता है और फिलहाल तो उसने डी फाइव पे एक प्रेशर रखा ही हुआ है। बिशप एक शानदार तरीके से गेम में आ चुका है, राजा सुरक्षित है। जबकि ब्लैक वाइट के पीसेस आप देख लीजिए तो ये यहाँ है जरूर, लेकिन ज़्यादा कुछ नहीं कर रहा है। ये इधर है, थोड़ा ठीक लगता है, लेकिन ये बिशप कहाँ जाएगा पता नहीं। क्वीन भी थोड़ा ठीक है, लेकिन ये नाइट क्या कर रहा है उसका भी कोई विजन क्लियर नहीं है, तो प्लान क्लियर नहीं है और सबसे इंपॉर्टेंट राजा वीक है। तो ये क्लियर अंतर यहाँ पर आ चुका था पोजीशन पे। अब इन्होंने खेला यहाँ पर नाइट जी थ्री, थोड़ा इंप्रूव करने की पोजीशन कोशिश की, लेकिन यहाँ पर गुकेश की आती है बहुत शानदार चाल, एक बेहतरीन ट्रिक, रुक इंटू ई फोर, क्या हो रहा है इससे, knight into E four and now queen E seven. तो ये बढ़िया है, एक्सचेंज दो और दो पीसेस ले लो। और इसके बाद गुकेश ने बता दिया था कि भाई ये मैच तो अब हमारी झोली में है। नाइट एफ सिक्स खेला इन्होंने, बट ये शानदार ट्रिक थी क्वीन एफ सिक्स। इन्होंने खेला यहाँ पर pawn E four, but queen E four आता है चेक, किंग यहाँ पर आता है डी फाइव, सॉरी किंग आता है एफ थ्री। सो नाउ ये वन मोर ट्रिक। यहाँ पे गुकेश मतलब कैलकुलेशन में दिखा दिया उन्होंने पिछली तीन चार साल में यहाँ से लेके यहाँ तक कि बॉस कैलकुलेशन के तो हम ही पास हैं। सबसे पहले रुक ई फोर और उसके बाद क्वीन ई सेवन, और ये सब कुछ कैलकुलेट करना होगा जब भी आप इस तरह की चाल खेलेंगे। ऐसा नहीं कि आपने सिर्फ एक चाल सोच के खेल दिया हो। तो गुकेश ऑलरेडी ये सब देख चुके थे क्वीन डी फाइव तक। बिशप बी फोर आया, ये भी देख चुके थे, बट बिशप ई फोर, यहाँ पर लगातार टैक्टिकल कुछ ऐसे शॉट आए और एंड गेम सीधा एक ऐसी पोजीशन पर आया जो गुकेश के लिए बिल्कुल फेवरेबल था। अब इसको कन्वर्ट करने की बारी थी। ओके, तो यहाँ पर हुआ, यहाँ पर आप देख सकते हो after bishop E four, queen E four, queen E four, king E four, C B four, pawn into B four, bishop B four, यहाँ पर रुक ई फोर खेला इन्होंने, तो बिशप सी फाइव, और पॉन को आप मार नहीं सकते, पीछे जाना पड़ेगा। तो बढ़िया सेटअप किया हुआ था गुकेश ने। अब यहाँ पर बस एक ही चीज़ था कि वाइट के दो रुक मिलके क्या कर सकते हैं, वो आपके सेवन्थ रैंक में आकर अगर पेनिट्रेट करने लगे तो ज़रूर कुछ हो सकता है। तो गुकेश को ये देखना था कि धीरे धीरे किंग थोड़ा सा फ्री हो जाए, ये मेट इन थ्रेट से बाहर आ जाए, रुक एक्टिवेट हो जाए, तो अपने प्रॉब्लम को उनको बस सॉल्व करना था, क्योंकि यहाँ पे तो सब कुछ सेट था, ये सब कुछ सपोर्टेड था। सो बिशप बी फोर गए यहाँ पर, तो इन्होंने खेला rook D four, bishop C five, rook D two, now F five check, this was important ताकि किंग फ्री हो जाए। uh, जैसे ही तो जी एफ सिक्स मारा, तो किंग यहाँ पर एफ सेवन, तो ये पॉन तो कभी ना कभी आपको मिलना ही है, तो वो टेंशन है नहीं। रुक आते हैं वो यहाँ पर ए वन, सो रुक बी सेवन, तो सब कुछ सपोर्ट में रखा उन्होंने। रुक अंदर आया D eight, so king F six, rook A six, pin किया नाइट को, सो रुक से चेक, एंड then Gukesh वापस आते हैं king F seven, rook H seven, so king A six, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट था किंग ई सिक्स, रुक ए एट, जब ए सेवन पॉइंट पर अटैक किया गया तो ये वन मोर टाइम टेस्ट था गुकेश का कि यहाँ पर आपको सही चाल ढूंढनी पड़ेगी। और गुकेश ने यहाँ पर बढ़िया चाल निकाली। गुकेश ने खेला बिशप डी फोर, इन्होंने मारा ए सेवन, गुकेश ने रुक इंटू ए सेवन मारा, रुक इंटू ए सेवन मारा, और यहाँ पर आती है बहुत ही खास चाल। कोने में घोड़ा काम करे थोड़ा, आपने सुना होगा, लेकिन यहाँ पर कोने में घोड़ा काम कर गया बहुत सारा काम कर गया गुकेश के लिए। कोने में घोड़ा, कोने में घोड़ा गया नाइट सी एट। अब प्रॉब्लम क्या था भाई, ये नाइट सी एट क्यों? क्योंकि प्रॉब्लम ये है कि अगर आपने ये रुक से ये पॉन मारा तो आफ्टर नाइट ई सेवन आपका रुक ट्रैप हो जाएगा, उसके पास जाने के लिए कहीं जगह नहीं है। और फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बताऊं कि मान लीजिए इन्होंने खेला किंग ई टू, तो नेक्स्ट मूव आएगा बिशप बी टू। अब ये पॉन अलग भाग रहा है, मान लीजिए किंग जाता है D one, so bishop D four वापस यहाँ पर किंग सी टू, और आप देखिए कि यहाँ पर इवन एक बहुत बढ़िया ट्रैप है, किंग को यहाँ से लाओ, यहाँ से लाओ, यहाँ से लाओ, रुक मार लो। तो जैसे इधर आएंगे हम तो आप सोचो चलो मैं भाग सकता हूँ, लेकिन आप भाग नहीं सकते बिकॉज आफ्टर किंग एट आपके पास कोई घर नहीं है, वापस जाना पड़ेगा। किंग एफ एट, अब मान लीजिए कि आ, किंग आपके पास ज़्यादा कुछ है नहीं चलने के लिए, तो for example king B one, so bishop F six. अभी नेक्स्ट मूव है किंग इधर आएगा और रुक को जो है वो खा जाएगा। तो ये बढ़िया कैलकुलेशन था गुकेश का नाइट सी एट रखने के पीछे कि आप ये पॉन मार नहीं सकते, लेकिन प्रॉब्लम था आप कोई भी पॉन पॉन नहीं मार सकते। अब गुकेश यहाँ जाते हैं वापस knight D six, pawn support में है और अभी भी आप ये मारोगे तो नाइट एफ सेवन के बाद जो है वही आपका ट्रैप हो जाएगा रुक। तो बट इस कप के बावजूद उन्होंने रुक इंटू एच सेवन मारा यहाँ पर Donchenko ने, क्योंकि उनको कुछ और तरीका दिख नहीं रहा था। उन्होंने तरीका ये निकाला कि रुक इसके बाद वो ये मूव खेलेंगे, रुक जी सेवन फोर्स करेंगे मारने के लिए, but after knight H six ये पोजीशन लॉस है क्योंकि कुछ नहीं कर सकते। हालांकि उन्होंने कुछ मूव खेले, king D four, king D six, तो यहाँ पे जाना पड़ा किंग सी फोर पॉन मारने के लिए। चेक देके गुकेश ने इसको मारा। अब उनके पास एक बी पॉन आउटसाइड था, लेकिन ये बहुत ही क्लियर था कि गुकेश आसानी से नाइट से उसको कंट्रोल कर लेंगे और वही हुआ। गुकेश ने आसानी से कंट्रोल किया और ये पॉन भी मार लिया और वो पॉन भी नहीं बनेगा क्वीन, तो यहाँ पर रिजाइन कर दिया अलेक्ज़ेंडर Donchenko ने। बट गुकेश के लिए अगर हम बात करें तो उन्होंने कई शानदार चाल, चालें जो है इस मैच में खेली, खासतौर पे एच फोर के बाद जो उन्होंने नाइट बी सिक्स खेला वो वेल कैलकुलेटेड था अपोनेंट को आउटसाइड द प्रिपरेशन रखने के लिए। उसके बाद ये नाइट का एक्सचेंज होना और उसके बाद जिस तरह से उन्होंने अपोनेंट के अटैक को कैलकुलेट किया कि वहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं हो रहा, वो कमांडेबल था। इसके अलावा यहाँ पर हम अगर देखें तो गुकेश का जो बहुत बेहतरीन मूव सीक्वेंस आता है आफ्टर रुक ई फोर, ये ज़बरदस्त था। आई थिंक इससे उनका सब कुछ जो है वो एकदम ही क्लियर हो गया और इसीलिए आप पोजिशनली अच्छे, आप अटैकिंग अगर करना चाहते हैं, अटैक करना चाहते हैं तो आपका कैलकुलेशन बहुत अच्छा होना ही ज़रूरी है। सिर्फ थोड़ा सा अटैक मिलने से आप मैच नहीं जीतोगे। ये बात आप गुकेश से सीखिए कि अगर आपको अटैक चाहिए तो आपको अच्छा कैलकुलेशन होना चाहिए, आपको दूर तक दिखना चाहिए साफ। अगर अपोनेंट आपके ऊपर अटैक करे तो भी आपको बच बचना आना चाहिए और उसके लिए भी कैलकुलेशन ही सबसे बड़ी की है। और गुकेश मेरे हिसाब से तो आज के समय में कैलकुलेशन के राजा हैं। तो कमाल का ये मैच और फाइनली मुझे लगता है जो सबसे खूबसूरत चाल में से एक थी वो चाल जब एंड गेम में आई, जब नाइट सी एट खेला गया, कमाल था वो नाइट सी एट। मुझे लगता है एकदम उसने गेम को तुरंत ही ख़त्म ही कर दिया था यहाँ पर। तो कोने में घोड़ा काम कर गया, थोड़ा नहीं बहुत बहुत ज़्यादा गुकेश के लिए काम कर गया। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए chess base India. Chess base India के लिए मैं niklesh जैन, जय हिंद दोस्तों।